नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे निबंध लेखन। निबंध लेखन का विषय है कि जीवन में खेलों का महत्व या फिर मानव जीवन में खेलों का महत्व विषय पर निबंध लिखिए। निबंध लिखने से पहले आपको उस विषय की रूपरेखा जमा लेनी चाहिए, अर्थात संकेत बिंदु जमा लेना चाहिए। तो इस निबंध का पहला बिंदु है भूमिका, अर्थात प्रस्तावना। दूसरा बिंदु है खेलों का मानव जीवन में महत्व। तीसरा बिंदु है विभिन्न प्रकार के व्यायाम और खेल। तीसरा बिंदु, चौथा बिंदु है खेल और मानव चरित्र। पांचवा बिंदु है निष्कर्ष, अर्थात उपसंहार। अब हम देखते हैं सबसे पहला बिंदु भूमिका, अर्थात प्रस्तावना। एक प्राचीन कहावत है कि स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क निवास करता है। जीवन में स्वास्थ्य का सबसे अधिक महत्व है। एक स्वस्थ शरीर वाला व्यक्ति ही जीवन में सब प्रकार के सुखों का आनंद ले सकता है। स्वस्थ शरीर पौष्टिक भोजन से तो बनता ही है, साथ ही खेल और व्यायाम भी अच्छे स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है। खेल भी उत्तम व्यायाम है। तो आपको भी आज से ही कोई ना कोई सा खेल पकड़ लेना चाहिए, क्योंकि खेल से हमारा शरीर मजबूत होता है, चुस्त होता है और मानसिक विकास भी होता है। दोस्तों, दूसरा बिंदु है खेलों का जीवन में महत्व। शैशव काल में, शैशव मतलब शिशु काल, यानी कि बचपन में व्यक्ति खेल खेल में बहुत कुछ सीख जाता है। दोस्तों, जो खेल होते हैं, खेल मनुष्यों को तो पसंद ही होते हैं, साथ में जानवर के बच्चों को भी बहुत पसंद होते हैं। दोस्तों, आपने देखा होगा गाय का बछड़ा पैदा होते से कैसे उछल कूद मचाने लगता है। पिल्लों को देखा होगा, छोटे छोटे पिल्ले एक दूसरे के पीछे पीछे भागते हैं, कभी रेत में खेलते हैं। और दोस्तों, जब हम पेट में होते हैं ना, और माँ कहती है शायद पेट में कोई लात मार रहा है, वही बच्चे की पहली किक होती है। यानी कि हमने पहली किक कब मारी थी? माँ के पेट में। तो सोचो, हमें माँ के पेट से ही खेलना पसंद था, यानी पैर हिलाते थे हम। इसी सीखने से उसका चहुमुखी विकास होने लगता है। इसी कारण छात्र जीवन में खेलों का अत्यधिक महत्व है। खेल छात्रों को अनुशासित ढंग से जीवन जीना सिखाते हैं। यानी कि दोस्तों, खेलों में बहुत सारे नियम होते हैं। ये नियम हमें जीवन में अनुशासित रहना सिखाते हैं और अनुशासन सिखाते हैं। तथा खेलों में हर जाति के लोग होते हैं, हर जाति के खिलाड़ी होते हैं, हर धर्म के खिलाड़ी होते हैं। तो ये हमें एका भी सिखाते हैं, यानी कि हमें कैसे एक होना, एक रहकर समाज में रहना चाहिए। खेल व्यक्तित्व में नैतिक और मानवीय मूल्यों का संचार करते हैं। अब आता है अगला बिंदु तीसरा, विभिन्न प्रकार के व्यायाम और खेल। व्यायाम और खेलों का घनिष्ठ संबंध है। व्यायाम और खेल विभिन्न प्रकार के हैं, जैसे कि कुश्ती, तैराकी, प्रातःकालीन भ्रमण, हॉकी, फुटबॉल, क्रिकेट एवं अन्य प्रकार के खेलों के बारे में भी सभी जानते हैं। यानी दोस्तों ये हॉकी, फुटबॉल, क्रिकेट ये हमारे शरीर को मजबूत करते हैं और इनसे हम पैसा भी कमाते हैं। कुछ खेल होते हैं कौन से? मानसिक कसरत वाले, जैसे हम बैठे बैठे खेलते हैं, जैसे शतरंज, वर्ग पहेली, ठीक है ना, माथा पच्ची वाले सवाल और लूडो, ठीक है ना, सांप सीढ़ी, ये मानसिक मनोरंजन करते हैं। सभी खेलों से बहुत अच्छा व्यायाम होता है। किसी से शारीरिक व्यायाम होता है तो किसी से मानसिक व्यायाम होता है। खेल मनोरंजन और शक्ति प्रदान करने के साधन है। खेलों को जीवन का अंग बनाने वाला व्यक्ति सदैव शक्तिशाली, चुस्त और निरोगी रहता है दोस्तों। यानी कि रोग व्यक्ति से कोसों दूर रहते हैं यदि वो खेल पकड़ ले तो। जैसे आपने फौजियों को देखा हो ना, कैसे लगते हैं, चुस्त दुरुस्त जवान बिल्कुल। खेल आलस्य को दूर भगाते हैं तथा पाचन शक्ति को ठीक करते हैं। शरीर सुडौल, संगठित और सुदृढ़ बनता है। खेल व्यक्ति में उत्साह, आत्मविश्वास और साहस भर देते हैं। अब हम देखते हैं खेल और मानव चरित्र वाला बिंदु। खेल शारीरिक स्वास्थ्य के साथ मानसिक स्वास्थ्य को भी बनाए रखते हैं। अच्छा मानसिक स्वास्थ्य बौद्धिक विकास में सहायक होता है। खेल और व्यायाम मन से बुरी भावनाएँ दूर करके शक्ति में धैर्य, व्यक्ति में धैर्य, सहनशीलता, क्षमा, भाईचारा, नियमों के पालन जैसे गुणों का विकास करते हैं। जैसे दोस्तों बहुत साल पहले एक उक्ति बोली जाती थी, खेलोगे कूदोगे बनोगे गंवार, पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब। परंतु अब ये उक्ति धीरे धीरे क्षीण होती जा रही है। अधिकतर माता पिता आज अपने बच्चे को खेलों की ओर धकेल रहे हैं। अब हम देखते हैं उपसंहार। अच्छे स्वास्थ्य और लंबी आयु के लिए जीवन भर खेलों से जुड़ा रहना आवश्यक है। खेल व्यक्ति के स्वास्थ्य के साथ राष्ट्र की प्रगति में भी सहायक, सहायता करते हैं, क्योंकि स्वस्थ नागरिक यथाशक्ति देश को उन्नति में सहयोग देते हैं। खेल जीवन के लिए महत्वपूर्ण है, किंतु खेलों से संबंधित कुछ सावधान, सावधानियाँ रखनी भी ज़रूरी है, अन्यथा लाभ की अपेक्षा हानि हो सकती है। जैसे व्यायाम और खेल, खेलों के बाद जलपान अवश्य करना चाहिए। भोजन के पश्चात तुरंत खेलना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। खेल यथाशक्ति ही खेलने चाहिए, ठीक है ना।
और जब आपका बच्चा यदि कोई खेल में जाता है, खेल खेलता है तो उस पर ध्यान देना चाहिए कहीं वह जुआ तो नहीं खेलने लग गया, क्योंकि बहुत बच्चे खेल खेल में पैसा बीच में ले आते हैं और पैसे को बीच में रखकर खेल खेलने लग जाते हैं। इससे फिर मारपीट, शरीर को हानि भी होती है और खेल हमेशा आपको नियम के तहत ही खेलना चाहिए। यदि खेलों को जीवन में सही ढंग से शामिल किया जाए तो हम स्वस्थ तन मन के साथ अच्छा जीवन बिता सकते हैं। छात्रों को खेलों में अवश्य भाग लेना चाहिए, जिससे उनका तथा देश का कल्याण हो सके। उम्मीद है दोस्तों, आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, समझ भी आया होगा। मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें व सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।